बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का जो हमारा लेक्चर है वो सेकंड ईयर उर्दू के लिए है और हम हिस्सा नज़्म से जो नज़्म पढ़ने जा रहे हैं वो ये शायर आपके सामने है। उर्दू अदब का और शायरी का एक मशहूर व मारूफ नाम मुनीर नियाज़ी, उन्हीं की लिखाई में लिखा हुआ ये शेर आपके सामने है। ये इन्होंने उनतीस जून उन्नीस सौ छियासी की सहपहर को लिखा था कि हम हैं मिसाल अबर मगर इस हवा से हम डर कर सिमट ही जाएंगे ऐसे भी हम नहीं। और इनके बहुत ज़्यादा ऐसे अशार हैं जो ज़ुबान ज़द आम हैं, जिनमें से एक शेर कि एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको, मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा। एक और जगह कहते हैं कि देख के मुझको गौर से फिर वो चुप से हो गए, दिल में खलिश है आज तक उस अनकहे सवाल की। और उर्दू शायरी के साथ साथ इन्होंने पंजाबी में भी अशार कहे हैं और बहुत ही ये मशहूर आपने इनकी गज़ल पंजाबी की सुनी होगी कि ਕੁਝ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਜ਼ਾਲਮ ਸਨ, ਕੁਝ ਮੈਨੂੰ ਮਰਨ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਵੀ ਸੀ। तो ये इन्होंने कहे हैं जो पंजाबी के अशार भी और पंजाबी में भी इनकी किताबें आ चुकी हैं, वो अभी हम देखेंगे कौन कौन सी किताबें हैं। ये गज़ल के चंद अशार हैं कि बेचैन बहुत फिरना घबराए हुए रहना, एक आग सी जज्बों की दहकाए हुए रहना, उस हुस्न का शेवा है जब इश्क नज़र आए, पर्दे में चले जाना शर्माए हुए रहना, आदत ही बना डाली तुमने तो मुनीर अपनी, जिस शहर में भी रहना उकताए हुए रहना। तो मुनीर नियाज़ी फ़िल्मी दुनिया में भी इनकी गज़लें गाई जाती रहीं और फ़िल्म में इनके गीत जो है वो गज़लों के वो नज़र आते रहे हैं। और इनको लेकिन जब इनको कहा जाता था कि आप फ़िल्मी शायर हैं तो ये थोड़ा सा बुरा मना जाते थे, कहते थे मैं फ़िल्मी शायर नहीं हूँ। कुछ और अशार देखते हैं मुनीर नियाज़ी की नज़म पढ़ने से पहले, क्योंकि उन्होंने खूबसूरत गज़लें लिखी हैं, खूबसूरत अशार हैं उनके अंदर। कुछ अशार देखते हैं और कि किसी को अपने अमल का हिसाब क्या देते, सवाल सारे गलत थे जवाब क्या देते। ये कैसा नशा है मैं किस अजब खुमार में हूँ, तू आके जा भी चुका है मैं इंतज़ार में हूँ। और कहते हैं कि जानता हूँ एक ऐसे शख्स को मैं भी मुनीर, गम से पत्थर हो गया लेकिन कभी रोया नहीं। ख़याल जिसका था मुझे ख़याल में मिला मुझे, सवाल का जवाब भी सवाल में मिला मुझे। और एक और जगह कहते हैं मुनीर की आदत ही बना ली है तुमने तो मुनीर अपनी, जिस शहर में भी रहना उकताए हुए रहना।
अपनी ही तेग़ अदा से आप घायल हो गया, चाँद ने पानी में देखा और पागल हो गया। और कहते हैं मुनीर नियाज़ी के गम की बारिश ने भी तेरे नक्श को धोया नहीं, तूने मुझको खो दिया, मैंने तुझे खोया नहीं। और कहते हैं कि मोहब्बत अब नहीं होगी, ये कुछ दिन बाद में होगी, गुज़र जाएंगे जब ये दिन, ये उनकी याद में होगी। और ख़ूबसूरत शेर देखिए कि वो जिसको मैं समझता रहा कामयाब दिन, वो दिन था मेरी उम्र का सबसे ख़राब दिन। और कहते हैं कि थके लोगों को मजबूरी में चलते देख लेता हूँ, मैं बस की खिड़कियों से ये तमाशे देख लेता हूँ। कोई तो है मुनीर जिसे फ़िक्र है मेरी, ये जानकर अजीब सी हैरत हुई मुझे। और एक जगह कहते हैं कि जानते थे दोनों हम इसको निभा सकते नहीं, उसने वादा कर लिया, मैंने भी वादा कर लिया। बेचैन बहुत फिरना, घबराए हुए रहना, एक आग सी जज्बों की दहकाए हुए रहना। तो बहुत ज़्यादा अशार हैं मुनीर नियाज़ी की कुलियात में शामिल हैं और इनकी जो सारी की सारी शायरी है वो कुलियात मुनीर के नाम से शाया हो चुकी है। तो बहुत ही खूबसूरत शायरी की है। यहाँ पर इनकी जो हमारे पास नज़्म शामिल है वो हम उस पर बात करेंगे, वो कौन सी नज़्म है। हालांकि इनकी गज़ल के भी अशार बहुत ही खूबसूरत अशार हैं और पंजाबी में भी इन्होंने बहुत ही खूबसूरत शायरी की है। सबसे पहले हम अपनी किताब के अंदर से मुनीर नियाज़ी के हालात ज़िंदगी सफ़ा नंबर 215 पे मौजूद है, देख लेते हैं। विलादत इनकी 1928 और वफ़ात 2006 है। और हालात ज़िंदगी में मुनीर अहमद ख़ान नियाज़ी ज़िला होशियारपुर मशरकी पंजाब के एक गाँव खानपुर में पैदा हुए। इन्होंने इब्तदाई तालीम खानपुर ही में हासिल की। क़याम पाकिस्तान के बाद इनका ख़ानदान हिजरत करके पाकिस्तान आया और साहिवाल में रिहाइश इख्तियार की। बहावलपुर से इंटरमीडिएट करने के बाद मुनीर नियाज़ी ने दयाल सिंह कॉलेज लाहौर से बीए किया। इन्होंने सात रंग के नाम से एक हफ्तावार रिसाला जारी भी किया। इसके अलावा वो मुख्तलिफ़ अखबारात, रसाइल और रेडियो पाकिस्तान से भी मुंसलिक रहे, जबकि फ़िल्मों के लिए भी शायरी करते रहे। तो मैंने आपको बताया कि फ़िल्मों के लिए भी इन्होंने लिखा, रेडियो, अखबारात, रसाइल से भी ये वाबस्ता रहे। इनकी जो खूबियाँ हैं शायराना, उनको देखें तो मुनीर नियाज़ी की शनाख्त के लिए एक ही लफ्ज़ काफ़ी है और वो है तहय्युर, यानी हैरान, ताज्जुब में डाल देने वाला शायर। तो इनकी शायरी ऐसी है कि जब इंसान पढ़ता है तो वाकई हैरान कुन एक ऐसी दुनिया में जा चला जाता है जो उसको ताज्जुब जहाँ उसको होता है, वो हैरान हो जाता है कि कैसी दुनिया है। वो नामालूम कैफियत का सुराग लगाना चाहते हैं और जानी पहचानी अशिया को अपनी शायराना हिस्सियात से एक नया रुख देते हैं। ठीक है, जानी पहचानी अशिया होती है लेकिन उसका रुख जो है वो ऐसा तब्दील करते हैं और ऐसे तरीके से उसको अपने अशार के अंदर लाते हैं कि इंसान जो है हैरान हो जाता है। मुनीर की शायरी महज़ खला में परवान नहीं चढ़ती है, नहीं है कि वो हवा में और कोई ऐसी बात कह रहे हैं जो उन उनको पता ही नहीं है, बल्कि अपने दौर की तर्जुमानी करती है, जो नए रमूज़, रम्ज़ की जमा है, छुपी हुई चीज़ों को और अलामात के साथ हमारे सामने आती है।
इनकी शायरी में वालिहाना सरशारी का अंसर भी पाया जाता है, ठीक है? और वो अपने ढंग के लिए एक अलग शायर हैं जो घिसी पिटी राहों से दूर खड़े नज़र आते हैं। इनका लहजा आम उसलूब से इतना मुख्तलिफ़ है कि उनकी शनाख्त आसानी से हो सकती है, इन पता चल जाता है पढ़ने वाले को ये मुनीर नियाज़ी की शायरी है। इनकी अदबी खिदमात के सिलसिले में हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से इन्हें कमाल फ़न और सितारा इम्तियाज़ से भी नवाजा गया है। मैंने ख़ुद इनके इंटरव्यू सुने हैं, परवीन शाकिर के साथ एक इनका बहुत ही खूबसूरत इंटरव्यू है जिसमें परवीन शाकिर इनके बारे में बड़ी अच्छे अल्फाज में वो उनको उनको बताती हैं कि आपकी शायरी ऐसी है। और फिर इसके अलावा भी आप जाएँ और वीडियोज़ इनकी देखें तो ये 2006 में वफ़ात पाई इन्होंने, उससे पहले इन्होंने मुख्तलिफ़ नज़में ख़ुद पढ़ के सुनाई हैं। जैसे जो नज़्म हम पढ़ने जा रहे हैं हमेशा देर कर देता हूँ, ये नज़्म इन्होंने एक प्रोग्राम में ख़ुद पढ़ी और इसको मैंने अपने ही इस चैनल में आपको मिल जाएगी यहाँ पर और मैंने वो अपलोड की हुई है वो वो उन्होंने उनकी ज़ुबान से आप ख़ुद वो सुने तो अजीब सा तास्सुर और अजीब सा अंदाज़ है इनका और सुनने वालों की जो हालत होती है वो सामने नज़र आ रही होती है। तो ख़ुद एक शायर जब अपनी गज़ल या अपनी नज़म पढ़ता है उसकी अजीब कैफ़ियत होती हैं। हम तो सिर्फ़ एक अपनी तरफ से एक अंदाज़ा लगा सकते हैं और उस तरह पढ़ नहीं सकते, लेकिन वो शायर ख़ुद अपने जज़्बात और एहसासात का जब इज़हार करता है उसके अंदर एक अलहदा मौसीकियत और जज़्बा उसके अंदर हमें नज़र आता है। तो इनके मजमुआ कलाम अभी हम और भी देखेंगे। ये किताब में जो हैं तेज़ हवा और तन्हा फूल, जंगल में धुनक और दुश्मनों के दरमियान शाम, छः रंगीन दरवाज़े वगैरह, ये इनकी शायरी में शामिल हैं। सात सय्यार जो है वो एक किताब है और वही किताब जो है हमारे जो इस नज़म में जो हमेशा देर कर देता हूँ का माख़ज़ भी है। तर्ज़ शायरी को ज़रा देखें, इनकी तर्ज क्या है शायरी की, तो मुनीर नियाज़ी ने जंगल से वाबस्ता अलामात को अपनी शायरी में खूबसूरती से इस्तेमाल किया है। इन्होंने जदीद इंसान के रूहानी खौफ और नफ्सी कर्ब यानी कि गम के इज़हार के लिए चुड़ैल और चील ऐसी जो है अलामात इस्तेमाल की हैं। तो इन्होंने भी अलामात को इस्तेमाल किया है और ख़ुसूसन जंगल से वाबस्ता जो चीज़ें हैं उनको अपनी शायरी में लाया है। मुनीर नियाज़ी की नज़मों में इंसान का दिल जंगल की ताल पर धरता है और उनकी मुख्तसर नज़मों का यह आलम के गोया तलवारों की आबदारी निश्तर में भर दी गई हो। उर्दू के मारूफ अदीब अशफाक अहमद, आप जानते हैं उनको, ने मुनीर नियाज़ी की किताब में इन पर मजमून में लिखा है कि मुनीर नियाज़ी का एक एक शेर, एक एक मिसरा और एक एक लफ्ज़ आहिस्ता आहिस्ता ज़हन के पर्दे से टकराता है और उसकी लहरों की गूंज से कुव्वत सामिया, सुनने की कुव्वत मुतासर हुए बगैर नहीं रह सकती। अब इनकी कुछ जो है वो कितने मजमूए शामिल हो चुके हैं, कितनी तसानीफ़ हैं, तो तेरह उर्दू शायरी के तेरह, पंजाबी के तीन और अंग्रेज़ी के भी दो मजमूए इनके शाया हुए हैं। इनके मजमूओं में बेवफा का शहर, तेज़ हवा और तन्हा फूल, जंगल में धुनक और दुश्मनों के दरमियान में शाम, सफ़ेद दिन की हवा, स्याह शब का समुंदर और माह मुनीर, छः रंगीन दरवाज़े, शफर दी रात और चार चुप चीज़ां, रस्ता दसन वाले तारे, ये नज़र आ रहा है कि ये पंजाबी के आगाज़ ज़मिस्तां और सायत सात सैयार, ये वाला जो है सात सैयार, ये किताब हमारी आज की नज़म का माखज़ भी है और कुलियात मुनीर जो है वो इनकी तसानीफ़ में ये आप देख सकते हैं, वही तसानीफ़ दोबारा लिखी हुई हैं यहाँ पर। ये इनकी सारी की सारी तसानीफ़ हैं जो अभी मैंने पढ़ दी हैं। और ये इनकी कुलियात मुनीर के नाम से जो किताब है वो शाया भी हो चुकी है। अब हम नज़म को देखते हैं तो हवाला अगर देखें तो शायर मुनीर नियाज़ी हैं और नज़म का नाम है हमेशा देर कर देता हूँ। हियत के लिहाज से ये आज़ाद नज़म है और माखज़ इसका सात सैयार है। अब आज़ाद पाबंद मुअर्रा नज़म क्या होती है, तो इसीलिए मैंने इस लेक्चर से पहले जो है वो पाबंद, आज़ाद और मुअर्रा नज़म के लिए वीडियो बनाकर अपलोड कर दी है, आप उसे देख सकते हैं और देख सक, आप जान सकते हैं कि आज़ाद नज़म क्या चीज़ है। तो आज़ाद नज़म आपको उसमें सारी की सारी जो है वो बात मिल जाएगी। तो आज़ाद नज़म है ये और माखज़ इसका सात सैयार है। पहले हम सारी नज़म को पढ़ते हैं तो मुनीर नियाज़ी कहते हैं कि हमेशा देर कर देता हूँ मैं हर काम करने में, ज़रूरी बात कहनी हो, कोई वादा निभाना हो, उसे आवाज़ देनी हो, उसे वापस बुलाना हो, हमेशा देर कर देता हूँ मैं। मदद करनी हो उसकी, यार की ढारस बंधाना हो, बहुत देरीना रस्तों पर किसी से मिलने जाना हो, हमेशा देर कर देता हूँ मैं। बदलते मौसमों की सैर में दिल को लगाना हो, किसी को याद रखना हो, किसी को भूल जाना हो, हमेशा देर कर देता हूँ मैं। किसी को मौत से पहले किसी गम से बचाना हो, हकीकत और थी कुछ उसको जाके ये बताना हो, हमेशा देर कर देता हूँ मैं हर काम करने में। तो ये नज़म है, आज़ाद नज़म है, इसके मौजू क्या है वो आपको नज़र आ रहा है, हमेशा देर कर देता हूँ। तो लफ्ज़ से ही ज़ाहिर हो रहा है कि इसका मौजू क्या है। जो देर करना होता है या देर हो जाना है, इस पर भी बात करेंगे कि हमें तशरीह कैसे लिखनी है अगर इस नज़म के अशार आ जाएँ। लेकिन हियत के लिहाज से ये आज़ाद नज़म है, तो आपको नज़र आ रहा है आज़ाद नज़म के अंदर काफ़िया रदीफ़ बहर वज़न की पाबंदी नहीं होती, अलबत्ता बहर और वज़न होता है, ठीक है। और ये शोरा समझते हैं कि एक बहर है, बहर हज़ज उसका नाम है और उसका रुकन है मुफ़ाइल, इसके अंदर इस्तेमाल की गई है, लेकिन उसके अंदर रुकन जो है कम और ज़्यादा किए गए हैं। इसी वजह से आपको इस नज़म के जो मिसरे हैं वो छोटे बड़े नज़र आ रहे हैं और बाज़ लोगों को ये गलत फ़हमी हो जाती है कि इसके छोटे बड़े मिसरे होना इसकी ये अलामत है कि इसमें आप जो है बहर वज़न नहीं लाते, हालांकि ये बात ऐसी नहीं है। बहर वज़न होती है आज़ाद नज़म में और वो शायर की सवाबदीद पर है कि वो कम करे ज़्यादा करे उन मिसरों को।
और इसी तरह इस आज़ाद नज़म की एक खूबसूरत तरन्नुम और मौसीकियत भी होता है। अच्छा, सबसे पहले तो ये ज़हन में रखें कि सवाल नंबर दो मश्की सवाल है, सवाल नंबर एक है और एक सवाल नंबर दो छः भी है और तीन भी है। ये कुछ सवालात हैं, ठीक है। ये अगर हम इन सवालात को समझ जाएँ तो हमें एक तो काफ़ी हद तक पूरी की पूरी नज़म की समझ आ जाएगी, हम तशरीह भी लिख सकते हैं, हमारे लिए कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। अब देखिए, अगर हम पूरी की पूरी नज़म पर बात करें और इसका ख़ुलासा तलाश करने की कोशिश करें तो ख़ुलासे को बग़ैर हेडिंग्स के भी लिख सकते हैं। के पी के बोर्ड में आप हेडिंग्स के साथ लिखें बेहतर है, फेडरल बोर्ड वाले बग़ैर जो है वो हेडिंग्स के लिखते हैं। तो ख़ुलासे में तीन चीज़ें बड़ी अहम हैं और इन्हीं तीन चीज़ों के ऊपर जो है वो तीन सवाल हैं। यानी अगर आप ख़ुलासे की इन तीन बातों को समझ जाएँ तो आगे आने वाले जो सवाल तीन के तीन हैं, जो आपके मश्की सवाल हैं, आप उनको भी समझ जाएंगे और साथ आप पूरी की पूरी नज़म की तशरीह भी समझ जाएंगे। अब ख़ुलासे में तीन चीज़ें क्या हैं तो ये आपको नज़र आ रही है। नंबर एक, नफ्सियाती कैफियत की तरफ इशारा है और शख्सी कमज़ोरी की तरफ इशारा है। यानी इस नज़म में हमें एक नफ्सियाती कैफियत है कि इंसान जो है वो बाज़ औक़ात ऐसी चीज़ों में जिसको देर नहीं करनी चाहिए वो देर कर देता है, तो ये उसकी कमज़ोरी है शख्सियत शख्सियत के लिहाज से, और ये नहीं होनी चाहिए। इसकी वजह से उसको जो है काफ़ी नुकसानात भी उठाने पड़ जाते हैं। और जो सारी की सारी चीज़ें इस नज़म के अंदर बयान की हैं वो कुल अभी आएंगी, वो दस चीज़ें हैं जिनको मुनीर नियाज़ी ने बयान किया है कि इन इन कामों में मैं देर कर देता हूँ। अब ये नहीं है कि सिर्फ इन कामों में देर करता हूँ, मुराद ये है कि इन चीज़ों को बयान करके सिर्फ ये बताना है कि मेरे अंदर ये कमज़ोरी है और मेरी ये नफ्सियाती कैफियत की तरफ इशारा कर रहे हैं कि मैं बाज़ चीज़ों में कोशिश करता हूँ कि ये काम हो जाए, लेकिन मेरी आदत बन चुकी है कि मैं देर कर देता हूँ और वो मुझे फिर बाद में एहसास होता है कि मैंने ये काम ऐसा क्यों किया। तो दूसरे नंबर पर इसकी तफसील को बयान करेंगे कि कौन कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनमें शायर कह रहे हैं कि मुझसे देर हो जाती है। और तीसरा नुकसानात क्या होते हैं कि एक बंदा है वो देर कर देता है और वक्त पर कोई काम नहीं करता तो उसको क्या नुकसानात पेश आते हैं। ये ख़ुलासा उसमें तीन पॉइंट्स हैं, इन्हीं तीन पॉइंट्स को हम सवालों के अंदर बयान करेंगे तो आपको ख़ुलासे की भी समझ आ जाएगी। देखें, सबसे पहले जैसे अब बयान किया यहाँ पर सवाल नंबर एक भी है, किस नफ्सियाती कैफियत और कमज़ोरी की तरफ इशारा है। तो इसके अंदर आप दो हेडिंग्स के साथ सवाल कर सकते हैं। एक होता है देर हो जाना और एक है देर कर देना। लेकिन देर हो जाना, एक इंसान वो है जो जानबूझकर किसी के काम किसी काम को करने में उससे देर नहीं होती, बल्कि वो उसको जानबूझकर नहीं करता, बल्कि भूल जाता है और उसके ज़हन में नहीं होता। इंसान है, कमज़ोर है और बाज़ औक़ात उससे ऐसा काम जो वो चाहता है कि मैं जल्दी करूँगा और वो अपने वक्त का तअय्युन भी करता है, लेकिन बस कुदरत कुदरती अल्लाह ताला की तरफ से भी उसके ज़हन में वो बात नहीं आती है, वो देर हो जाती है। एक तो ये है कि जानबूझकर देर नहीं करता, उसकी आदत नहीं है। ये देर हो जाना जो है ये इंसान की कोई नफ्सियाती कैफियत भी है, लेकिन ये उसकी कमज़ोरी आप नहीं कह सकते कि ये उसकी कमज़ोरी नहीं है, वो जानबूझकर ऐसा नहीं कर रहा। लेकिन एक दूसरे नंबर पर आपको नज़र आ रहा है देर कर देना, तो दूसरा वो शख्स है जो जानबूझकर देर कर देता है। देखिए, एक दफ़ा इंसान से गलती हो जाए तो गलती मानी जाती है, दो दफ़ा हो जाए मानी जाती है। अब हमेशा एक बंदा जानबूझकर देर कर देता है, उसकी आदत बन जाती है, फिर वो देर करता रहता है, देर करता रहता है और आज का काम कल पर छोड़ता रहता है, तो ये बंदा देर कर देता है। तो यहाँ पर जो मुनीर नियाज़ी हैं उन्होंने कहा हमेशा देर कर देता हूँ, यानी कि देर हो जाती है, तो कहा है मैं देर कर देता हूँ, यानी कि मैं मेरी आदत बन चुकी है, मैं ऐसे काम जिनमें जल्दी मुझे करनी चाहिए और मुझे उन चीज़ों को सबसे पहले वक्त पर अदा करना चाहिए अदा, तो वो काम मैं जल्दी नहीं कर सकता। तो मुनीर नियाज़ी ख़ुद भी कहते हैं कि उनके अंदर ये ख़ामी है और आम तौर पर भी शायर अगर उसके अंदर कोई ख़ामी ना हो या फिर उसके अंदर वो जज्बा ना हो तो वो अवाम का शायर होता है, अवाम के लिए भी लिखता है। अदब क्योंकि तमाम लोगों के लिए है, तो वो अपने उस मसले को, अपनी उस बात को अपनी शायरी के अंदर बयान कर देता है। तो इसीलिए अब एक तो उनके लिए अपने अपने लिए भी है कि वो कह रहे हैं कि मैं देर कर देता हूँ और ऐसे होना नहीं चाहिए था, या फिर लोगों के लिए भी है, ऐसे वो लोग जो आम तौर पर जो है वो वक्त के पाबंद नहीं होते, ठीक है, बदनज़मी होती है और डिसिप्लिन नहीं होता ज़िंदगी के अंदर, तो उनके लिए ये नज़्म है कि वो अपने काम को वक्त पर करें। और तलबा के लिए और तालिबात के लिए तो बहुत ज़रूरी है कि वो अपने तमाम काम को अपने वक्त पर करें। जैसे एक तालिब इल्म है, वो आज का काम कल पर छोड़ रहा है, कल का परसों पे छोड़ रहा है और वो कहता है मैं करता हूँ, मैं करता हूँ, लेकिन उसकी आदत बन गई, वो नहीं करता। तो वक्त आने पर वो फिर क्या होता है कि वो सारे का सारा काम जमा हो जाता है, अब उससे वो काम कभी नहीं होगा। तो इंसान की ज़िंदगी में ऐसी चीज़ है कि उसको वक्त पर करे, और अगर वक्त से पहले तो कोई काम बाज़ होते हैं, बाज़ नहीं होते, वक्त पर ही अदा करते हैं इंसान। लेकिन वक्त से जो है वो अगर आप ऊपर चले जाएं तो आपको अपनी ज़िंदगी के अंदर कई नुकसानात छोटे और फिर बड़े उठाने पड़ सकते हैं, और फिर एक ज़िंदगी का जो एक तसलसल होता है वो नहीं रहता और इंसान जो है वो कोई काम नहीं कर सकता और सुस्त वाक़या हो जाता है। अब इस नज़म के अंदर जिन कामों का ज़िक्र किया है मुनीर नियाज़ी ने, अपनी एक नफ्सियाती कैफियत को बयान किया, वो आपको नज़र आ रहा है, ये दस चीज़ें हैं और पूरी की पूरी नज़म इस पर लिखी हुई है कि ये दस चीज़ें आपको नज़र आएंगी। और मैं सिर्फ़ और सिर्फ जब मैं पढ़ूँगा तो इन दस चीज़ों को आपको नज़म से गिनवाऊँगा और आपको समझ आ जाएगी पूरी की पूरी नज़म की वो क्या कह रहे हैं। तो देर कर देने की तफसील दस चीज़ों को समझें, आप पूरी नज़म समझ जाएंगे। तो पहली बात कहते हैं ज़रूरी बात करनी हो, तो कहते हैं ज़रूरी बात अगर करनी है किसी से तो मैं उसमें भी देर कर देता हूँ, और किसी से वादा निभाना होता हो तो मैं उसमें भी देर कर देता हूँ। और इसी तरह अगर वापस बुलाना है किसी को, आवाज़ देनी है और उसको अपनी ज़िंदगी में वापस बुलाना है तो मैं उसमें भी देर कर देता हूँ। इसी तरह ऐसा शख्स कि जो किसी शख्स की मैं मदद करना चाहता हूँ लेकिन वक्त पर मदद नहीं कर सकता, मैं उसमें भी देर कर देता हूँ। और किसी का हौसला बनाना है, किसी को हौसला देना है, ढारस बंधाना है, मैं उसमें भी देर कर देता हूँ। और किसी से मिलने जाना है, पुराने दोस्त हैं, पुराने यार हैं और पुराने रास्ते हैं जहाँ पर मुझे जाना है मिलने, तो मैं उसमें भी देर करता हूँ। मेरा दिल करता है मैं जाऊँ, लेकिन मैं देर कर देता हूँ। और किसी बदलते मौसमों में दिल को लगाना हो और हालात ऐसे हैं, गम में, खुशी में दिल को लगाना है कि ये ज़िंदगी का हिस्सा है और उसमें भी देर कर देता हूँ। किसी को याद रखना है या भूल जाना है, मैं इसमें भी देर कर देता हूँ। और किसी को गम से बचाना है, किसी की मदद करनी है, उसको गम से दूर रखना है, तो इस चीज़ में मैं भी चाहता हूँ कि मैं उसके गम का मुदावा करूँ, तो मैं देर कर देता हूँ। और किसी के ज़हन में कोई गलतफ़हमी आ गई है मेरे बारे में या आम तौर पर कोई गलतफ़हमी का शिकार हो गया है और मैं चाहता हूँ कि मैं उस गलतफ़हमी को दूर करूँ, तो मैं उसकी गलतफ़हमी वक्त पर दूर नहीं कर सकता। अब लाज़मी नहीं है कि ये सारी चीज़ें मुनीर नियाज़ी ने जो बयान की उन्होंने उनकी ज़िंदगी में रूनुमा हुई हों, लेकिन उन्होंने एक शायरी के ज़रिए पैगाम देने की कोशिश की है कि मेरी एक आदत है और वो आदत ये है कि मैं बाज़ औक़ात जो है वो काम जो है वक्त पर करना होता है, मैं वक्त पर नहीं करता और इसका क्या होता है, इससे मुझे बहुत बड़े नुकसानात ज़िंदगी में मिले हैं। और ये लोगों के लिए भी उन्होंने बयान कर दिया कि ऐसे लोग जो अपने वक्त पर काम नहीं करते, वो कोशिश करें कि वो अपनी एक तरतीब बनाएँ और ज़िंदगी का हर काम जो है वो एक तरतीब से अपने वक्त पर करें। अब देखें नुकसानात क्या हैं। यही हमारा सवाल नंबर तीन है कि क्या नुकसानात जो हैं वो इंसान जब कोई भी काम वक्त पर नहीं करता तो क्या होता है। देखिए एक आदत है इंसान की, नफ्सियाती कमज़ोरी है, आदत है और सबसे पहले शख्सियत की कमज़ोरी। ऐसा बंदा जो वक्त पर काम नहीं करता उसकी शख्सियत कमज़ोर हो जाती है। लोग भी अच्छी नज़र से उसको नहीं देखते, वो कोई भी काम वक्त पर नहीं करता और लोग कहेंगे इसकी आदत बन चुकी है, ये वक्त पर कोई काम नहीं करेगा। और वो लोगों के सामने भी और अपनी ज़ात के एतबार से भी अपने आप को खोखला कर रहा है, अंदर से खाली कर रहा है। और एक वक्त आएगा कि अब वो कोई काम वक्त पर नहीं करेगा क्योंकि उसकी आदत बन चुकी है, तो शख्सियत की कमज़ोरी है। नंबर दो, वक्त का ज़िया, वक्त ज़ाया कर देता है। कई ऐसे काम है जो वक्त पर करने होते हैं और वो उस वक्त पर अदा ना किए जाएँ, इसका मतलब है आप अपने वक्त को ज़ाया कर रहे हैं। और वक्त एक ऐसी कीमती चीज़ है जिसकी कदर तब होती है जब इंसान वक्त वो उसको नहीं मिलता, वो टाइम उसको नहीं मिलता। और गया हुआ जो वक्त होता है, जो गुज़र गया वक्त का टाइम होता है, वक्त होता है, वो वापस लौट कर नहीं आता। इंसान तमन्ना करता है कि मैं काश वो वक्त मेरे पास दोबारा आ जाए, लेकिन अब वो वक्त उसके पास दोबारा नहीं आता। दुनिया के एतबार से भी और आखिरत के एतबार से भी ये कि इंसान के लिए जो है वो वक्त लौट कर नहीं आएगा। तो वक्त को ज़ाया करता है ऐसा शख्स जो हमेशा देर कर देता है। फ़वाइद से महरूमी, देखें हर काम जो है उसका अपने वक्त पर करना ही फ़ायदा मंद हो, हो, होगा। और अगर वक्त पर नहीं करेंगे तो ऐसे बहुत से फ़वाइद होंगे, ऐसे बहुत से फ़ायदे होंगे जिससे वो महरूम हो जाएगा। अब एक काम वक्त पर करना है, उसको उसको फ़ायदा तब ही है जो वक्त पर अदा करता है। आप दीनी एतबार से देखें या दुनियावी एतबार से देखें।
तो उसका फ़ायदा तब है जब आप वक्त पर कोई काम करते हैं। तो आपको फ़ायदा तब मिलेगा जब आप वो कोई काम भी वक्त पर करेंगे तो नहीं तो आप बहुत से फ़वाइद से महरूम हो जाएँगे। ये छोटे छोटे नुकसानात वक्त का ज़ाया करना बड़ा नुकसान है, लेकिन बाज़ औक़ात इंसान को इस दुनिया के अंदर उसकी समझ नहीं आती और उस वक्त नहीं पता चलता, बाद में एहसास होता है, शख्सियत की कमज़ोरी समझ नहीं आती, कोई छोटा मोटा फ़ायदा हो रहा था, चला गया, नहीं समझ आती। लेकिन ये छोटी छोटी बातें मिलकर नंबर चार पे बड़े नुकसानात हो जाते हैं। और फिर उसको एहसास होता है कि ये बड़ा नुकसान मेरी ज़िंदगी में क्यों हुआ कि मेरी ये आदत बन चुकी थी कि मैं हर काम के करने में देर करता था और वो आदत जो है आज मुझे बड़े नुकसान तक लेकर चली गई है। तो ये नुकसानात होते हैं वो शख्स जो वक्त पर काम नहीं करता। तो अब आपने देख लिया कि हमने किस तरतीब से अच्छे तरीके से ख़ुलासे के अंदर ये तीनों चीज़ें आप अब आराम से बयान कर सकते हैं। नफ्सियाती कैफियत, शख्सी कमज़ोरी, देर कर देना, देर हो जाना। तफसील किस चीज़ों की है? दस चीज़ों की तफसील मैंने बयान की और नुकसानात क्या है जी? वक्त का ज़िया, शख्सियत की कमज़ोरी, ठीक है, और फ़वाइद से महरूमी और बड़े नुकसानात। ये आप इसके अंदर, आप खुलासे के अंदर भी बयान कर सकते हैं। ये आपका सवाल नंबर छः हो जाएगा। सवाल नंबर एक के अंदर आप इस तरह हेडिंग लिखें, सवाल नंबर दो के अंदर इस तरह हेडिंग लिखें और सवाल नंबर तीन के अंदर आप इस तरह हेडिंग लिखें। और ये ही पूरे की पूरी नज़्म है जो आपके सामने अब बयान की जाएगी। तो आपको बात समझ आ गई है कि मुनीर नियाज़ी इस नज़म के अंदर क्या कहना चाहते हैं। तो अपने दौर के अज़ीम शायर मुनीर नियाज़ी के बारे में एक बात ये बहुत मशहूर थी कि वो अपने हर काम में अक्सर देर कर दिया करते थे। कहीं जाना हो, किसी कुछ बताना हो, किसी से कुछ लेना हो, कुछ देना हो, हमेशा कुछ देर कर दिया करते थे। अपनी इस आदत को और इस कैफियत को उन्होंने एक नज़्म में भी समो दिया और फिर इस नज़्म को बड़ी शोहरत मिली। जिस मुशायरे में जाते उनसे इनकी मखसूस नज़्म सुनने की ज़रूर फरमाइश की जाती थी। इसका इसमें भी पहले में इनकी वही नज़्म जो है इस कॉलम में हम इस आगे जो है इसमें वही नज़्म कारीन की नज़र कर रहे हैं कि ये वो नज़्म है, ये देखें। हमेशा देर कर देता हूँ मैं हर काम करने में, ज़रूरी बात कहनी हो, कोई वादा निभाना हो, उसे आवाज़ देनी हो, उसे वापस बुलाना हो, तो हमेशा देर कर देता हूँ मैं। अब देखें जी, बहुत ही आसान आपके सामने पूरी की पूरी नज़्म आ चुकी है और ये आप किताब के अंदर इस तरह पॉइंट्स लिखें। ये आपको नज़र आ रहा है कि ये जो किताब के अंदर नज़्म मैंने लिखी है, इसके ऊपर मैं पॉइंट्स पे बात करूँगा। अब आपको सारी की सारी बात की समझ आ गई है और जब भी तशरीह आए तो आप इसी तरीके से ख़ुलासे के एतबार से बयान करें, नफ्सियाती कैफियत की बात करें, देर कर देना, देर हो जाना पे बात करें और उन दस चीज़ों को ज़हन में जो है वो रखें और उनको याद करें और उनको समझने की कोशिश करें कौन सी दस चीज़ें हैं। फिर नुकसानात के ऊपर बात करें कि जो शख्स देर कर देता है उसको क्या नुकसान होता है। फिर ये एक आज़ाद नज़्म है और ऐसी नज़्म है जो हियत के लिहाज से जदीद नज़्म में शामिल होती है। तो इस पर बात करें कि ये भी मुनीर नियाज़ी ऐसे शायर हैं जिन्होंने उर्दू अदब के अंदर गज़लें भी लिखी और जदीद।
जो है नज़्मों जदीद हियत पर तजर्बे भी किए और नज़में भी इनकी बड़ी मशहूर हैं, फिर पंजाबी के भी शायर ये रहे हैं। तो इस पूरी आप कैफ़ियत से बड़ी ही अच्छे तरीके से इनके कुछ अशार जो मैंने पढ़े, उन अशार के साथ आप बड़ी खूबसूरत तरीके से तशरीह लिख सकते हैं। अब देखिए, हमेशा देर कर देता हूँ मैं हर काम करने में, ज़रूरी बात करनी हो, नंबर एक, वादा निभाना हो, नंबर दो, आवाज़ देनी हो या वापस बुलाना हो, नंबर तीन, मदद करनी हो, चार, यार की ढारस बधाना हो, पाँच, ढारस बधाना, हौसला बढ़ाना, देरीना रस्तों पर यानी पुराने रस्तों पर मिलने जाना हो, नंबर छः, और बदलते मौसमों की सैर में दिल को लगाना हो, नंबर सात, और याद रखना हो किसी को भूल जाना हो, नंबर आठ, और मौत से पहले किसी गम से बचाना हो किसी को, नंबर नौ, और हकीकत और थी कुछ उसको जाकर ये बताना हो, गलतफहमी दूर करनी हो, तो नंबर दस। ये दस चीज़ें बयान की हैं कि इन दस की दस चीज़ों में कहते हैं हमेशा देर कर देता हूँ मैं हर काम करने में। तो ये दस चीज़ें आम हैं, लेकिन इसके अलावा भी ऐसे काम हैं कि जो कि मुनीर नियाज़ी कह रहे हैं कि मुझसे देर हो जाती है और मेरी ये कमज़ोरी है और इससे मुझे ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा नुकसान हुए हैं और लोगों को इस बात की तरफ ला रहे हैं कि आप ऐसा काम ना करें, वक्त की पाबंदी करें, वक्त बहुत ही कीमती असासा है इस ज़िंदगी के अंदर और वक्त का ख्याल रखें। तो ये सारी की सारी नज़्म है जो सात सैयार सात सैयार की जो है वो किताब में शामिल है और ये सात सैयार ही इस जो है हमारी इस आज़ाद नज़म का माखज़ है। अब आप देखें कितनी आसानी से हमने इस नज़म को हल कर लिया कि सवाल नंबर एक ही हमने हल कर लिया हेडिंग्स के साथ, दो भी हल कर लिया, तीन भी हल कर लिया और पाँच पाँचवा सवाल तो ऐसे पांच अल्फाज देखें जिनके दो दो मानी हो, ये आपने पढ़ा हुआ है ज़ुमानी अल्फाज, ठीक है, नाइन्थ और टेंथ के कोर्स का ऐसे आसान होते हैं और नज़म का ख़ुलासा भी हमने पढ़ लिया और मिसरों की वज़ाहत बहुत आसान है। आपको जब ये सवाल सवाल नंबर चार जैसे आ जाए मश्की सवाल के अंदर कि मदद करनी है उसकी यार की ढारस बंधाना, उस मिसरे की वज़ाहत करें, तो आपने दो हेडिंग्स के साथ सवाल करना है। एक है मिसरा, ठीक है, मिसरा मौजूद होगा वहाँ पर आपके जो है पेपर के अंदर और आपने वज़ाहत लिखनी है और वज़ाहत के अंदर आप तशरीह के अंदाज से बयान करें कि ये जो मिसरा है ये मुनीर नियाज़ी की आज़ाद नज़म हमेशा देर कर देता हूँ से लिया गया है जिसका माख़ज़ सात सैयार है। इस मिसरे के अंदर जो मुनीर नियाज़ी हैं वो अपनी एक नफ्सियाती कैफ़ियत को बयान करते हुए कह रहे हैं कि मैं बाज़ चीज़ों में हमेशा देर कर देता हूँ और वो क्या चीज़ है, वो ये किसी की मदद करनी हो या, या किसी का हौसला बढ़ाना हो तो मेरी ये नफ्सियाती कैफ़ियत है, मैं चाहता हूँ उसकी मदद करूँ, उसका हौसला बढ़ाऊँ, लेकिन मुझसे देर हो जाती है और मुझे इस चीज़ का हमेशा अफसोस रहता है। तो ये इस तरह आप लिखें, ना कि आप नोट्स को फॉलो करें और वो नकल करें और उन चीज़ों को उतारें, ख़ुद पढ़ें, ख़ुद करने की कोशिश करें, ठीक है। नोट्स सिर्फ आपको जो होते हैं, गाइड्स का मतलब क्या है? गाइड्स का मतलब है रहनुमाई हासिल करना। आप सिर्फ रहनुमाई हासिल कर सकते हैं, उसका मतलब ये नहीं है कि आप पूरी की पूरी चीज़ों को आप देखते जाएँ और अपनी कॉपी पे लिखते जाएँ और बस सर हिला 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 के आप चीज़ों को याद करते रहें।
और हिला हिला के सर आपने जो है वो तैयारी करनी है, ऐसे नहीं होगा। आप ख़ुद चीज़ों को समझने की कोशिश करें और ख़ुद हेडिंग्स बनाएँ, तमाम मज़ामीन के अंदर ख़ुद हेडिंग्स बनाएँ, ख़ुद चीज़ों को समझने की कोशिश करें, अपने असातिज़ा से रहनुमाई हासिल करें, उनके लेक्चर्स को सुनें, फिर उनसे आप आसानी से हेडिंग्स बना सकते हैं। अपनी पेपर प्रेजेंटेशन पर गौर करें, अपने टाइम मैनेजमेंट पेपर को कितने टाइम के अंदर करना है इस पर गौर करें। तो ये वो चीज़ें हैं जिनसे आप आसानी से किसी भी मज़मून को इम्तिहानी नुक्ता नज़र से कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला मैं जो है अपने लेक्चर्स में पेपर कैसे करना चाहिए, कैसी तरतीब हो उर्दू की, कैसे आप ज़्यादा नंबर ले सकते हैं उर्दू के अंदर और क्या तरतीब होनी चाहिए, वक्त पर भी बात करेंगे और पूरी एक तरतीब होगी जिससे आपको इंशाअल्लाह बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो उम्मीद है आज का जो लेक्चर है वो आपको समझ आया होगा और इसमें अगर कोई ऐसा सवाल है जो आपके ज़हन में और आपको बात नहीं समझ आई तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आपने मेरे लिए दुआ करते रहना है। अल्लाह ताला आपको खुश रखें, सलामत रहें। वस्सलाम।